Welcome back Babbar town. तो कैसे हैं आप सब लोग? आज मैं आपको एक जागरूकता की वीडियो लेके आया हूँ कि कुछ लोग आज के टाइम में एक डिफरेंट काइंड ऑफ NFT के टोकन बना के बेच रहे हैं Market में। तो मैं बताता हूँ, मेरे पास एक कॉल आया, उसमें कहा गया कि जी टैग नाम का हम एक NFT बेच रहे हैं Market में, पच्चीस हज़ार रुपये की एक NFT है। इसकी इंस्टाग्राम के ऊपर और फेसबुक पे कैंपेन रन कर रखा है इन्होंने। मुझे नहीं पता कि कितने परसेंट तक ये Legit है या स्कैम है, बट मैं फिर भी चाहूँगा कि आप लोगों को इसके बारे में इंफॉर्मेशन देना मिला कि आपको सर्च करना है Gtags, ठीक है। और मुझे बोला गया कॉल पे कि जी टैग करने पर goldify Gtags Gtoken निकल के सामने आएगा। ये टोकन बता रहा है यहाँ पर आपको कि कि आप यहाँ पर इंस्टाग्राम का Hashtag बाय कर सकते हो पच्चीस हज़ार में, उसकी हमने NFT बनाई है, दो लाख NFT है। आने वाले जनवरी में इनका कहना है कि इनका आईसीओ होगा टोकन का और इनकी NFT का रेट पच्चीस हज़ार से तीस हज़ार चला जाएगा। कोई NFT की कोई वैल्यूएशन कहीं कोई विजिबिलिटी नहीं है। एक जनरल सी वेबसाइट बना दी है इन्होंने और लोगों को कहा जा रहा है कि ये वीडियो देखकर कि यहाँ से जाकर आप पता कर लीजिए कि जी टैग है क्या। अब ये जो रियान द नेम है, इस पर्सन को भी शायद अभी NFT के बारे में पता नहीं है कि N F Ts are non fungible token होती है जो एक लिमिटेड सप्लाई के साथ आती है। दो लाख की सप्लाई के साथ तो कभी नहीं आ सकती है, ठीक है। और अगर दो लाख की सप्लाई के साथ भी कोई लाता है तो वो इमीडिएटली उन्हें टोटल सेल नहीं करता है। सेकंड थिंग, आप इंस्टाग्राम के हैशटैग्स को NFT में बोल के Market में सेल आउट कर रहे हो, जो अनप्रिडिक्टेबल थिंग है, जिसके बारे में हम सोच भी नहीं सकते कि ऐसा मतलब कोई करेगा भी। तो इंडिया के अंदर अगर इस तरीके के कुछ अननॉलेजेबल थिंग्स चल रही हैं और जो मुझे प्रेडिक्ट कर रही है कि कैन बी अ स्कैम, क्योंकि देखो आप NFT की मार्केट प्लेस पे जाके ना पहले अपने आप को वहाँ रजिस्टर कराते हो, फिर Market में बताते हो कि भाई हम दस हज़ार NFT लेके आए हैं, हमारी पर NFT का फ्लोर प्राइस इतना है, तो वहाँ से डिटेल निकल के सामने आती है। और ये लोग बता रहे हैं कि हमारा टोकन बाइनेंस पे लिस्ट होने वाला है। अरे भाई पहले किसी लोकल पे तो आ जाओ, पहले अपना आईसीओ तो कंप्लीट कर लो, इतना तो इंडिया की जनता को बेवकूफ़ बनाना बंद करो। इनका ऊपर थोड़ा सा अगर आप लोग जा रहे हो जी टैग को पता करने, थोड़ी सी रिसर्च कर लो इनके ऊपर, ठीक है ना। मुझे तो इनके ऊपर कोई विश्वास नहीं हुआ। कॉल पे मैंने उनसे थोड़े से क्वेश्चन क्या कर लिए, इनके काउंसलर से, इनके सीनियर से, उन्होंने मेरी कॉल ही बंद कर दी, काट दी कॉल एकदम से और गायब हो गए कि सर आपको लग रहा है ये स्कैम नहीं है, हमें पता है हम लोगों को बेच रहे हैं पच्चीस पच्चीस हज़ार के, हम आपको स्क्रीनशॉट भेज देते हैं। भाई मैं कैसे बिलीव कर लूँ कि मैं एक Hashtag के ऊपर पच्चीस हज़ार रुपये लगा दूँ, क्या मतलब बना उस चीज़ का? और ये NFT कहाँ से हो गई?
तो मेरा बस यही कहना है कि इस तरीके की चीज़ों से ना बच के रहो। बब्बा टाउन के ऊपर मैं आपको जब भी आता हूँ एक नॉलेजेबल चीज़ लेके आता हूँ और आपको एक अच्छी जानकारी देना चाहता हूँ, ठीक है ना। तो Market में आते हो तो कॉइन मार्केट कैप पे जाओ, वहाँ पर अच्छे प्रोजेक्ट हैं, वहाँ पे इन्वेस्ट करो। इस तरीके के कॉल पे जो फर्जी के प्रोजेक्ट आते हैं ना, इनकी कोई वैल्यू नहीं है। दिखाते हैं कि हम इसमें इन्वेस्ट कर रहे हैं, हम उसमें इन्वेस्ट कर चुके हैं और उसके बिहाफ पे हम ये प्रोजेक्ट लेके आए हैं। भैया कोई वर्थ तो होनी चाहिए, कहीं तो दिखाओ, कुछ तो होना चाहिए मतलब उस चीज़ का, बिना मतलब के आप प्रोजेक्ट लेके आ रहे हो। तो थोड़ा सा इन चीज़ों पे ध्यान दो। बब्बा टाउन के अंदर आज मैंने एक सिर्फ अपडेट के लिए ही वीडियो बनाई थी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करना और आगे से आगे लोगों को शेयर करो वीडियो कि अगर कोई इस तरह के प्रॉब्लम में फंसने वाला है तो वो गाइडेंस ले ले, मेरे पास आ जाए, किसी अच्छे infulancer से बात कर ले और किसी से पूछ के ही वो इन्वेस्ट करे। ऐसे ही मतलब किसी के कहने पे अब Investment करना सही नहीं है। तो आज की वीडियो यहीं समाप्त करते हैं। Thank you so much and have a good day.